नमस्कार न्यूज एट नाइन प्रोग्राम में आपका स्वागत है मैं हूँ अमरित उपाध्य है आईए जल्दी से देखें आज के हेडलाइन्स राष्ट्रिया फिल्ब पुरसकारों में हुआ बड़ा बदलाओ पुरसकारों से हटाया गया इंद्रा गांधी और नर्गिस दत्त के नामों को सम्मानों को तर्ग संगत बनाना बताया गया मकस्द मद्रास हाई कोट ने दी फॉर्मूला फोर रेस को सस्षर्ट मनजूरी तमिलनाडू सरकार को दिया सारवजनिक सुरक्षा प्रवाइड करवाने के आदेश नौइस पॉलिशन को लेकर दर्ज की गई थी आज़िदा और इस रो का नौटी बॉय चर्चा में जी एसल्वी को कहा जाता है इस रो का नौटी बॉय जी एसल्वी ने हाल ही में इंसेट 3DS को किया है कक्षा में स्थापित आईए खबरों के शुरुआत करें खबर आई है राश्ट्रिया फिल्म पुरसकारों में बड़े बदलाओ की दरसल हाल ही में सूचना और प्रसारण मंत्राले ने पूरु प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी और दिवंगत अभिनेत्री नर्गिस दत्त के नामों को राश्ट्रिया फिल्म पुरसकार से हटा दिया है दरसल मंत्राले द्वरा गठित एक समिति की सिफारिशों के अधार पर और भी कई अन्य बदलाओं की गोशना की गई है बदलाओं का मकसद सम्मानों को तरकसंगत बनाना बताया जा रहा है आई समझते हैं क्या है पूरी खबर जो बदलाओं किया गया है उसको देबियो फिल्म के लिए इंदरा गांधी पूरसकार को अब केवल निर्देशक की सर्वश्रेश्ट डेबू फिल्म कहा जाएगा आपको बता दें कि 28 में राष्ट्रिया फिल्म पूरसकार 1980 के दोरान इंदरा गांधी का नाम इस पूरसकार से जोड़ा गया था इसके अल संसकरण के दोरान जोड़ा गया था आपको याद होगा कि पिछले साल 2021 के राष्ट्रिया फिल्म पूरसकारों के 79 संसकरण में विवेक अगनिहुत्रे की दकश्मीर फाइल्स ने नर्गिस दत पूरसकार जीता था जबकि इंद्रा गांधी पूरसकार अविश्नु मोहन की उनकी मले आलम फिल्म मेपडियन के लिए मिला था हालिया बदलाओं में पूरसकारों के लिए दी जाने वाली राष्ट को भी संशोधित किया गया है उदारन के लिए सिनेमा के क्शत्र में जीवन भर के योगदान के लिए दे जाने वाले दादा साहब फालके पूरसकार क से 2,00,000 रुपए के बीच में थे इसी के साथ सर्वस्रेश्ट एनिमेशन फिल्म और सर्वस्रेश्ट स्पेशल एफेक्ट्स के पुरसकारों के लिए एक नई कैटेगरी बनाई गई है इसको अब सर्वस्रेश्ट एवी जी सी यानिमेशन विजूल एफेक्ट्स गेमिंग और कॉमिक्स फिल्म कहा जाएगा इसके अलावा सर्वस्रेश्ट स्क्रिप्ट के लिए एक नई श्रेणी की भी शुरुवात की गई है इसी के साथ सम्विधान की अनुसूची आठ में निर्देश्ट प्रतेक भाशा में सर्वस्रेश्ट फीचर फिल्म के पुरसकार का नाम बदल कर सर्वस्रेश्ट फीचर फिल्म कर दिया गया है चलिए ये भी जानते हैं कि इन परिवर्तनों के पीछे कौन सी समिती है जैसा के हमने पहले बताये आपको कि नय नियम सूचना यों प्रसारण मंत्राले द्वारा सम्मानू को तरक संगत बनाने के उदेश्य से गठित एक समिती की सिफारिशों के आधार पर लागू हुए हैं समिती के अध्यक्षता सूचना और प्रसारण मंत्राले में अतिरिक्त सचिव निर्जा शेखर ने की और इसमें फिल्म निर्माता प्रियदर्शन और विपुल अमरितलाल शाह, केंद्रिया फिल्म प्रमाडन बोर्ड के प्रमुक प्रसून जोशी, साथी I&B यनी सूचना औ और संस्कृति को प्रुचाहित करने के लिए और राश्ट्रिया इस्तर पर भारत भर में बनी फिल्मों को सम्मानित करने के मकसद से प्रदान किये गये थे 1973 से फिल्म समारोह निदेशाले ने हर साल इस समारोह का संचालन किया है वहीं जूरी की नियुक्ती फिल्म महोत्सो निदेशाले द्वा रखी जाती है आपको बता दे नियमों की एक सूची हर साल नियमों के एक दस्तावेज में प्रस्तूत की जाती है जिसे राश्ट्रिय पूरसकार विनियम के रूप में जाना जाता है। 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 FIA Formula 4 तकनिकी नियमों के अनुसार केवल चार सिलेंडर इंजन की अनुमती है। सामाने रूप से एस्पिरेटेड और टर्बू चार्ज दोनों इंजनों का यूज़ किया जा सकता है। पावर आउटपुट को 160 BHP पर सीमित किया गया है लेकिन इंजन डिस्प्लेस्मेंट असीमित तै किया गया है। इसी प्रकार कार की हाइट कितनी होगी, लंबाई कितनी होगी, इन सब चीज़ों से ट्रैक की डिजाइन तक सब कुछ नियमों के तहती किया जाता है। देखे, Formula 4 को FIA Formula 4 या FIA F4 भी कहा जाता है, या जूनियर ड्राइवरों के लिए एक Open Wheel Racing Car Category है। मतलब यह हुआ कि UR ड्राइवरों के लिए प्रवेशस्तर की केटेगरी बनाई गई है। Formula 4 रेसिंग बेसिकली कार्ट रेसिंग और Formula 3 रेस के बीच के अंतर को पाटने के लिए बनाई गई थी। यह रेसिंग सरकिट आइलेंड ग्राउंड्स, विक्ट्री वार मेमोरियल, नेपियर ब्रिज, शिवानन्द सलाई और माउंट रोड तक फैला हुआ 3.7 किलूमिटर का सरकिट है। ओरिजनली यह रेस पिछले साल दिसंबर में होनी थी, लेकिन मिचोंग साइकलॉन के कारण उस समय से स्थगित करना पड़ा था। साइकलॉन मिचोंग के कारण 3 और 4 दिसंबर को जबरदस बारिश हुई थी, इससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ और ततकाल राहत प्रयासों की ज़रूरत पड़ी, इस गंभीर स्थिति को देखते हुए तमिलनाडू सरकार ने बचाओ और पुनरवास को प्राथमिक को मदरास मेडिकल कॉलेज कहते हैं, याजका करताओं ने ये दलील दी कि तेज गती वाली फॉर्मूला रेस कारें भारी मातरा में शोर पैदा करेंगी, जिससे अस्पताल के मरीजों को असुविधा होगी, लेकिन मदरास हाई कोट ने सारी दलीलों को धरकिनार कर दिया, और रेस आयूज को से कहा कि रेस सर्किट के चार ओर परियाप्त संख्या में साउंड बैरियर लगाईए, इसके साथ नयाधिशों ने ये भी आदेश दिया कि रेस के दौरान दर्शकों की सुरक्षा के लिए सभी दर्शकों को आवश्यक सेफटी गियर भी प्रोवाइड कराये जाए, कॉमेंट करके बताइए कि हाई कोट की ऐसी रेस पर निर्ण है, सही है या फिर गलत? हाली में इसरो का नौटी बॉय चर्चा में आया है, ये नौटी बॉय और कोई नहीं है, बलकि इसरो का जियो सिंक्रोनस सेटलाइट लॉंच विकल है, इसरो के अधिकारियों ने कहा कि नौटी बॉय कहा जाने वाला जी एसल बी अपरिपक्व होकर एक अत्यंत आग्याकारी और अनुशासित लड़का बन गया है, तो चलिए समझते हैं, जी एसल बी की इमेज ए प्रिथवी की सतह, वायूमंडल, महसागरों और परियावरण के उननत निगरानी करना, ऐसा नहीं है कि यह इसरो का कोई पहला मौसम उपग्रह है, देखे अंतरिक्ष में अल्रेडी इंसेट 3D और इंसेट 3DR मौसम उपग्रह प्रिथवी के चारों तरफ घूम रहे हैं, लेकिन हाली में लाँच किया गया इंसेट 3DS मौझूदा दोनों उपग्रहों की क्षमताओं को बढ़ाएगा, और भारत की मौसम और जलवायू भविश्यवाणी सेवाओं, प्रारंभिक चेतावनियों और आपदा प्रबंधन सेवाओं को बढ़ावा देगा, लेकिन मज के पास सेटलाइट को लाँच करने के लिए बेसिकली तीन तरह के रॉकेट हैं, ये हैं GSLV, PSLV और LVM3, ध्यान दीजिए कि LVM3 को पहले GSLV MK3 कहा जाता था, अब थोड़ा नजर इनकी परफॉर्मेंस पर डालते हैं, 17 फरवरी दोहजर चॉबिस तक GSLV रॉकेटों ने सित्वी अवलोकन उपगरा EOS-3 को अंतरिक्ष मिले जाने का प्रयास कर रहे थे, उडान के 5 मिनट बाद ही ये निर्धारित रास्ते से बटक गए और अंडमान सागर में मूह के बल जाकर गिर पड़े, ये ऐसा रिकॉर्ड है जो किसी भी रॉकेट के लिए बहुत अभी भी विफल नहीं हुआ है, अपने इसी परफॉर्मेंस की वज़ा से GSLV को Naughty Boy के रूप में जाना जाता है, अब ये भी समस्ते हैं कि GSLV में क्या समस्ते आएं थी और ये इतनी बार फेल क्यों हुआ, देखे जियो सिंक्रोनस सेटलाइट लांच विकल यानी GSLV एक अधिक शक्तिशाली रॉकेट है, जो भारी उपग्रहों को अंतरिक्ष में अधिक उचाई तक ले जाने में सक्षम है, ये भू-स्थैतिक अक्षाओं में 200 केजी से अधिक और निचली पृत्विक अक्षाओं में 6000 केजी से अधिक वजन ले जा सकता है, ये उपग्रहों को अन्य अंतरिक्ष वस्तूओं को जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर और्बिट में लॉंच कर सकता है इसलिए जी एसली को संचार उपग्रहों को लॉंच करने के लिए डिजाइन किया गया है एक और फैक्ट जानते हैं जी एसली के पहले चरण में ठोस इंधन और दूसरे चरण में लिक्विड इंधन का प्रेयोग होता है इसके बाद तीसरा चरण होता है जिसे सी यूएस यानि क्रायोजनिक अपर स्टेज कहते हैं यही क्रायोजनिक अपर स्टेज जी एसली के सफेद दामन में कलंग की तरह लगा हुआ है दरसल जी एसली एक क्रायोजनिक इंजन का उप्योग करता है और GSLV के समझ से आए मुख्य रूप से cryogenic engine के साथ ही जुड़ी हुई हैं पहले तो ये समझते हैं कि cryogenics क्या है cryogenics बहुत कम तापमान पर तत्वों के व्यवहार से संबंधित विज्ञान है cryogenics engine मुख्य इंधन के रूप में तरल hydrogen का उप्योग करते हैं हाला कि यह केवल बहुत कम तापमान पर यानि 0 से लगभग 250 degree Celsius के नीचे ही तरल अवस्था में आता है अब इस इंधन को जलाने के लिए जिस oxygen की जरूरत होती है वो भी तरल रूप में होना चाहिए और oxygen 0 से लगभग 90 degree Celsius नीचे तरल अवस्था में होती है बस इसी स्टेज में कुछ तकनीकी दिक्कतों के कारण cryogenic upper stage विफल हो जाता है जिसके कारण GSLV का track record थोड़ा खराब हो चुका है लेकिन अब घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि कई सालों के अनुसंधान और विकास के परिणाम भारत अपना cryogenic engine भी विक्सित करने में कामियाब रहा है इस engine का design पूरी तरह से भारतिया है जिसे इसरो द्वारा विक्सित किया गया है और यहां इंधन जलाने के लिए एक अलग प्रक्रिया का उप्योग करता है तुलना की जाए तो यह Arian rocket के design के बहुत करीब है जिसने चंद्रियान 2 और चंद्रियान 3 mission को अंजाम दिया LV M3 ने अब तक बिना किसी विफलता के साथ उडाने भरी है कहा जा सकता है कि PSLV की तरह इसरो के वैग्यानिकों ने इस घरेलू cryogenic तकनीक पर बहतर पकड़ बना ली है फिलहाल हाली में हुए GSLV के सफल प्रक्षेपण ने कुछ समय के लिए GSLV रॉकेट पर लगे सवाल या निशान हटा दिये हैं लेकिन कुछ हपतों के बाद इसका एक और महतुपूर्ण टेस्ट होने वाला है कुछ दिनों बाद GSLV निसार यानि नासा इस्रो सिंथेटिक अपर्चर रडार उपग्रह को ले जाने वाला है निसार इस्रो और नासा के बीच अपनी तरह का पहला सहयोग है जो GSLV के लिए अब तक का सबसे प्रतिष्ठत मिशन साबित होगा हाली में खबर आई है कि ब्यूबोनिक प्लेग वापस आ गया है दरसल हाली में अमेरिका के ओरेगन में स्वास्ता अधिकारियों ने राजी में ब्यूबोनिक प्लेग के पहले मामले के पुष्टी की स्वास्थादिकारियों के अनुसार व्यक्ति को संभावता एक बिमार पालतू बिल्ली से ये बिमारी ट्रांसफर हो गई है लेकिन अच्छा ये हुआ कि इस बिमारी का तुरंट पता चल गया और व्यक्ति को इलाज के लिए अंटिवियोटिक्स दे दिये गए व्यक्ति और बिल्ली के संपर्क में आए लोगों को भी उप्चार प्रोवाइड करवा दिया गया है लेकिन आप यहां ब्यूबोनिक प्लेग को हलके में मत लीजेगा ब्यूबोनिक प्लेग 1346 और 1353 के बीच पश्चमी एशिया, उत्तरी अफ्रिका, मद्यपूर्वा और यूरोप में फैला था यह वो बिमारी है जिससे 1346 और 1353 के बीच यूरोप में 50 मिलियन लोग मारे गए 14. श्रताबदी में इस महमारी के कारण होने वाली जन सांख्य की अतबाही के कारण इसे ब्लैक डिथ के नाम से भी जाना जाता है तो आईए सबसे पहले समझते हैं कि ब्यूबोनिक प्लेग क्या है यह जानवरों और लोगों के बीच फैल सकता है यह जानवरों और लोगों के बीच फैल सकता है इससे बुखार, सिरदर्द, कमजोरी और लिंफ नोडस की दर्दनाग सूजन होती है और यह आम तौर पर संक्रमित पिस्सु के काटने से होता है यदि बैक्टीरिया रक्त प्रवाह में प्रवेश कर जाता है तो septicemic plague होता है यह अक्सर एलाज न किए गये ब्यूबोनिक प्लेग के बाद होता है इसमें और अधिक गंभीर लक्षनों को देखा जा सकता है लेकिन इन सब में pneumonic plague सबसे खतरनाक है जैसा कि नाम से पता चलता है ये तब होता है जब bacteria फेफ़णों में प्रवेश कर जाए और इसमें pneumonia भी हो जाता है ये बहुत घातक है क्योंकि अगर इलाज ना किया जाए तो इससे जान से हाथ धोने की काफी संभाव ना होती है ये अप्लेग का एक मात्र रूप है जो संक्रामक बूंदो द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकता है जो इसे सबसे अधिक संक्रामक भी बनाता है ब्लैक डिट के साथ एक और सवाल आता है ये सवाल है कि क्या वास्तों में ये उत्पन कहां से हुआ या एक ऐसा प्रश्न है जिसने सदियों से एतिहासकारों को परिशान किया है लेकिन कुछ साल पहले शूत करताओं ने दावा किया कि ये बिमारी आधुनिक उत्तरी किर्गिस्तान में 1338 से 1349 के आसपास उत्पन हुई थी मतलब दुनिया के बड़े हिस्से को तबाह करने से लगभग 7-8 साल पहले एक और सवाल आपके मन में आया होगा कि क्या आपको ब्लैक डेथ के बारे में चिंतित होना चाहिए जवाब है बिलकुल नहीं डॉक्टरों को ये उमीद नहीं है कि या बिमारी ओरेगॉन से कहीं आगे फैलेगी या इंसानों में किसी मौत का कारण बनेगी आज हर साल दुनिया भर में प्लेक के कुछ हजार मामले सामने आते हैं जिन में से ज्यादा तर मेड़ागासकर, डेमोक्राटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो और पेरू में आते हैं इनकी बृत्यूदर लगभग 11 प्रतिशत है इतनी कम रित्यूदर का कारण आधुनिक एंटिबायोटिक्स हैं जो यरसीनिया पेस्टिस द्वारा उत्पन खत्रे से निपटने में काफी सक्षम है लेक के सभी रूपों का इलाज सामान्य एंटिबायोटिक दवाओं से किया जा सकता है और शुरुवाती उपचार से ही बचने की संभावना में काफी सुधार होता है आईए अब जल्दी से देखें आज के रैपिट निउस में क्या है खास हाली में केंद्रिय विदेश मंत्रिय एस जैशंकर जर्मनी में चल रहे साथ में म्यूनिक सुरक्षा सम्मेलन में शामिल हुए इस सम्मेलन को अक्सर दाओस ओफ डिफेंस भी कहा जाता है यह एक अंतराश्ट्रे इस्तर का सम्मेलन है जो महत्वपोन सुरक्षा और विदेश नीती के मामदों पर चर्चा और समधान के लिए मंच प्रदान करता है यह सम्मेलन हर साल फरवरी में आयूजित किया जाता है म्यूनिक सुरक्षा सम्मेलन के सापना शीत युद्ध के समय की मानी जाती है तथा 1963 में शुरू हुआ यह सम्मेलन पहले केवल सैन ये मुद्धों पर केंद्रित था लेकिन शीत युद्ध की समापते के बाद सम्मेलन ने अपने एजेंडे का विस्तार किया जो रक्षा और सुरक्षा मामदों से आगे बढ़कर जलवायू परिवर्तन और प्रवासन जैसे मुद्धों को शामिल करने लगा और बाद के वर्षों में इसने रूस, भारत और चीन सहित पूर्वी देशों के नेताओं को आमंत्रित करना भी शुरू किया राष्ट्री अनुसूचित जाती आयोग ने हाल ही में पश्चिम बंगाल में राष्टपती शासन लगाने की सिफारिश की थी आपको बता दें कि भारतिय सम्विधान का अनुचे 338 राष्ट्री अनुसूचित जाती आयोग से सम्मंधित है तथा यह भारत सरकार के सामाजिक नयाय और अधिकारिता मंत्राले के अधिकारक शत्र के तहत इस्थापित एक समवेधानिक निकाय है। इसके स्थापना अनुसूचित जातियों को सुरक्षा प्रदान करने और उनके सामाजिक, शेक्षिनिक, आर्थिक तथा सांस्कृतिक हितों को बढ़ावा देने के लिए की गई थी। पहले अनुसूचित जाति एवं जन जाति के लिए एक ही आयोग था लेकिन 89 में सम्विधान संशोधन अधियम के तहट अनुसूचित जाति और अनुसूचित जन जाति के लिए गठित पूरुवर्ती राष्ट्रे आयोग को 2004 में दो अलग-अलग आयोगों में बदल दिया पिछले कुछ समय से कालेश्ष्वरम लिफ्ट सिचाई परियोजना चर्चा में है हालाकि यह परियोजना अपनी लागत को लेकर शुरुवात से ही विवाद में रही है और हाल ही में कैक की रिपूर्ट ने भी इस परियोजना को लेकर हुई विट्टिया अनेमितता पर प प्रियोजना भी है इस प्रियोजना को विक्सत करने का मुख्य मकसद तिलंगाना में बेहने वाली गोदावरी और अन्य नदीं के पानी को लिफ्ट करके राज्जी को सिचाई और पेजल की सुविधा प्रगान करना है और इस प्रियोजना से लाभान्वित अंतरिक्ष में बढ़ता कचरा पूरे विश्व के सामने एक बड़ी चुनोती बनता जा रहा है इसी के समधान के रूप में विश्व के पहले लकडी के उपग्रह को लॉंच करने का विचार किया जा रहा है दरसल नासा और जापान एरो स्पेस एक्स्प्लोरेशन एजनसी यानी जाक्सा अंतरिक्ष उडान संचालन को टिकाओ बनाने के प्रयास से दुनिया के पहले लकडी के उपग्रह लिगनो, सैट, प्रोब को अंतरिक्ष में लॉंच करने पर विचार कर रहे हैं वैग्यानिकों का मानना है कि उपग्रह की बायो डिग्रेडेबल प्रकृति प्रित्वी के परियावरण को सनरक्षत करने में मदद कर सकती है आज बहुपक्षिया नौसेना अभ्यास मिलन 2024 के शुरुआत हुई इस अभ्यास का आयोजन 19-27 फरवरी तक विशाखा पत्तनम में किया जाएगा यह मिलन अभ्यास का 12. संसकरण है जिसमें लगभग 50 देशों के प्रतिनिधी मंदल हिस्सा लेंगे आपको बता दें कि यह एक द्वीवार्शिक बहुपक्षिय नौसेने का अभ्यास है जिसके शुरुआत भारतिय नौसेना ने 1995 में की थी तथा इस अभ्यास की कलपना मूल रूप से भारत की लोकिष्ट पॉलिसी के अनुरूप की गई थी लेकिन बाद के वर्शों में इस अभ्यास में एक्ट इस्ट पॉलिसी और विभिन भागिदार देशों को शामिल किया गया आईए अब जल्दी से देखें आज के बुलेटिन पर अधारित क्या प्रश्ण बन सकते हैं पहला सवाल है GSLV Mark 2 के संबंध में निमलिखित कतनों पर विचार करें यह चौथी पीडी का चार चरणों वाला प्रक्षेपणियान है जिसमें चार तरल स्ट्रैपॉन है स्वदेशी रूप से विक्सित क्रायोजनिक उच्च चरण GSLV Mark 2 का तीसरा चरण है उपर दिएगे कतनों में से कौन सा यसे सही है या हैं केवल एक केवल दो एक और दो दोनों कोई भी सही नहीं है अगला प्रशन है दुनिया के पहले लकड़ी के उपग्रा लिग्नो सैट प्रोब को अंतरिक्ष में लांच करने के लिए किन दो अंतरिक्ष एजनसीजस ने हाथ मिलाया है नासा और जाकसा, नासा और इस्रो, इस्रो और ESA या फिर नासा और ESA आईए देखें पिछले बुलोटिन में क्या सवाल पूछे गए थे उनके सही जवाब क्या है पहला सवाल था निम्नलिकित कथनों पर विचार कीजिए इनसेट 3DS सेटलाइट को PSLVF14 रॉकेट से प्रक्षिपित किया जाएगा या एक हाई टेक वेदर सेटलाइट है इसका उद्देश्य मौसम के भविश्य माड़ी और आपदा चेतावनियों में मदद करना है वो परियुक्त कत्रों के अधार पर सही विकल्ब चुनना था एक दो तीन सही हैं दो तीन सही हैं एक और तीन सही है या फिर इन में से कोई नहीं सही जवाब है option B दूसरा सवाल पूछा गया था green hydrogen आधारे दुनिया का पहला एरपोर्ट है दिल्ली इंटरनेशनल एरपोर्ट मुंबई इंटरनेशनल एरपोर्ट कोचीन एरपोर्ट या फिर चन्डर इंटरनेशनल एरपोर्ट सही जवाब है option C कोचीन इंटरनेशनल एरपोर्ट तो आज कes Vall leg butta Iron में इतना ही रखते हैं कल रात апष नो बज़े आपसे फिर मुलाकात होगी अपना ख्याल रखिए ठीक से पढ़ाई कीजिए और अगर आप इस बुलेटिन की पीडिएफ हासिल करना चाहते हैं अमरितुपध्य 007 टेलेग्राम चैनल है जिस पर इसकी पीडिएफ रोजाना मिलती है आज पूछे गए सवालों के जवाब भी कॉमेंट बॉक्स में देना है और इस बुलेटिन को लाइक भी करना है नमस्कार